तो hello friends and welcome to my YouTube channel AR EDUCATIONAL HUB। तो देखिए आज का जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप लोगों ने भी शायद वो पढ़ा होगा, इश्तिहार पढ़ा होगा कि एक जो इलेवेंथ की जो एग्जाम होती है आप लोगों की, जो इलेवेंथ में आप लोग सेमेस्टर चुनते हो, फैकल्टी चुनते हो, साइंस स्ट्रीम, commerce स्ट्रीम और यहाँ पर आर्ट्स स्ट्रीम। तो जो भी आप फैकल्टीज चुनते हो इसका बहुत ही बड़ा निर्णय और बहुत ही महत्वपूर्ण निर्वाचन होता है आपके द्वारा, बिकॉज जो भी आपके टेंथ में यहाँ पर मार्क्स आते हैं उसी के अकॉर्डिंग आप अपने आप को भांप पाते हो कि हाँ मुझे किस स्ट्रीम में जाना चाहिए, मुझे आगे क्या करना है, उस स्ट्रीम को आप वहां पर चुनाव करते हो। बात करें अगर साइंस स्ट्रीम की तो साइंस स्ट्रीम में बहुत सारे क्षेत्र आ जाते हैं। वहीं अगर commerce में ही बात करें तो कुछ बहुत सारे क्षेत्र आते हैं। वहीं आर्ट्स की भी बात करें उसमें भी बहुत सारे क्षेत्र हैं। आपको किस क्षेत्र में जाना है, किस क्षेत्र में रुचि है आपकी, वो डिपेंड करता है आपके इस फैकल्टी से। जब आप टेंथ से जब पास आउट होते हो तो जो भी आपका मार्क्स आता है या फिर आपने जो भी पहले सोच रखे होंगे, कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो पहले से निर्णय लिया चुके होते हैं कि हाँ मैं जब नाइन्थ करूंगा, जब मैं टेंथ करूंगा, उसके बाद जब मैं इलेवेंथ में जाऊंगा तो मुझे ये स्ट्रीम चाहिए, साइंस चाहिए, साइंस में मैथ चाहिए और बायोलॉजी चाहिए। कुछ स्टूडेंट जो सोच के रखते हैं पहले से मुझे आईएएस बनना है या फिर क्लर्क बनना है या फिर कुछ भी एक्स्ट्रा जो है सिविल की, तो मुझे आर्ट्स लेना है। तो ऐसा नहीं है कि आप आर्ट्स साइंस लेके सिविल नहीं कर सकते हो या फिर आगे कोई एग्जाम नहीं कर सकते हो, बट मैंने एक बात रखी जो उसकी नींव होती है पिलर, पिलर जो होती है उस चीज की, वो सबसे पहले आपको होता है इलेवेंथ और ट्वेल्थ। तो सबसे पहले ये डिपेंड करता है कि आपने टेंथ के बाद क्या चुनाव किया है अपने लिए। टेंथ का एग्जाम इसलिए मायने रखता है कि आपका नंबर जो आएगा उसके अकॉर्डिंग आप कितने पानी में हो वो आपको पता चल जाएगा। उसके अकॉर्डिंग जो भी आपके सब्जेक्ट होंगे वैल्यूबल वो आप यहाँ पर ले सकते हो, ठीक है। <clears throat> तो देखिए यहाँ पर एक CBSE ने बहुत ही अच्छा यहाँ पर अपडेट, अपडेशन देते हुए एक बात कही है कि इलेवेंथ में जो आर्ट्स commerce साइंस है उसकी अब पढ़ाई नहीं होगी। आखिर ऐसा भाई क्यों? तो यहां पर लिखा गया है कि अब आप स्ट्रीम सिलेक्शन ना करके आप अपने मन मुताबिक जो आपको इच्छा हो वो सब्जेक्ट आप चुन सकते हो। मीन्स आपकी हिस्ट्री अच्छी है, मुझे लगता है कि मुझे हिस्ट्री रखना चाहिए, बट मेरी रुचि तो साइंस में भी है, मैथ में भी है, मैं क्या करूं, मैं तो यहां फंसा हुआ हूं। क्योंकि हिस्ट्री आपको मिलेगी आर्ट सेक्शन में और साइंस में आपको मिलेगी मैथ और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। तो फिर आप क्या करोगे, यहां पर तो अटक जाओगे। तो सर अटकना नहीं है, यही तो आपको एक बेनिफिट दिया गया है सर। बेनिफिट इस प्रकार है कि अब आपको जब आप स्ट्रीम सिलेक्शन करोगे उसके मुताबिक आप अपने मन मुताबिक अपना सब्जेक्ट भी चूज कर सकते हो जो भी आपको पसंद है। मीन्स अगर आप मैथ लेना चाहते हो तो मैथ के साथ आप हिस्ट्री भी रख सकते हो, सिविक्स भी रख सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है। तो ये हो गया एक अलग तरीके से प्रोसेस जो अब CBSE ने यहां पर घोषणा की है। नई शिक्षा नीति के तहत इसको यहां पर लागू कर दिया गया है, ठीक है। तो ये एक सही बात भी है।
अब बात करते हैं कंपार्टमेंटल वाले। तो देखिए सर, पहले क्या होता था कंपार्ट में कि जब तक आपका कंपार्टमेंट का रिजल्ट नहीं आ जाता, जब तक आप क्वालिफाई नहीं कर जाते थे, तब तक आप एडमिशन नहीं ले सकते थे किसी भी कॉलेज में या फिर किसी भी स्कूल में। अब क्या है सिचुएशन कि जब आप कंपार्टमेंटल एग्जाम दोगे उससे पहले, उसके बाद जब रिजल्ट आने में टाइम लगता है तो साथ ही साथ इलेवेंथ के भी क्लासेस आप कर सकते हो। इससे पहले क्या था सिस्टम कि जब आप कंपार्टमेंट एग्जाम दोगे, उसका रिजल्ट आएगा, उसके बाद ही आप क्लास जाके अप्रूवल होगा, तभी आप क्लासेस कर सकते हो। मगर अब ऐसा नहीं है, अब आप अपना कंपार्ट एग्जाम देकर रिजल्ट का आप वेट नहीं करके बिल्कुल आप इलेवेंथ की क्लासेस कर सकते हो, जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी। क्योंकि ऐसे बच्चे जो टेंथ में जिनका मार्क्स खराब आ जाता है, जो फेल कर जाते हैं, अगर वो कंपार्ट देते हैं तो उसके बाद उनको टाइम लग जाता है, लगभग वन मंथ का ड्यूरेशन मिल जाता है उनको, और उस दौरान इलेवन की पढ़ाई जो है वो स्टार्ट हो जाती है। तो इससे वेस्ट ना हो करके उनका यहाँ पर समय बचेगा और बिल्कुल सही भी है। और ये शिक्षा नीति जो है मुझे बहुत पसंद आई, बिकॉज देखिए सभी को हक है अपने सब्जेक्ट का चुनाव करने का, कोई पाबंद नहीं होना चाहिए यहाँ पर। मुझे जो भी पढ़ना है, मुझे जो भी चाहिए मैं वो लेकर पढ़ सकूं, सभी बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल सही डिसीजन हुआ है, मैं उससे बहुत खुश हूं, बिकॉज सभी को बिल्कुल अपना हिसाब से अपने सब्जेक्ट का चुनाव करना सही रहेगा। जिनको जिसमें भी रुचि होगी, जिसमें भी आगे बढ़ना है, वो उस चीज का चुनाव कर सकते हैं। मुझे अगर बायोलॉजी पसंद है तो मुझे हिस्ट्री भी पसंद है, तो मैं हिस्ट्री भी रख सकता हूं इसके साथ। तो ये एक बहुत ही अच्छा बेनिफिट और बहुत ही अच्छा मुझे लगा CBSE की ओर से। वेरी गुड, CBSE ने आखिर कुछ तो खुशी दी आप लोगों की, एग्जाम तो अटका के रखे हैं बॉस, कुछ तो खुशी मिली आप लोगों को। चलिए कोई बात नहीं, जो भी सिचुएशन है समझ पा रही है, आगे जो भी होगा हम लोग बातें करेंगे, बट ये न्यू अपडेट थी, ठीक है। तो चलिए सेशन पे हमारे साथ बने रहें और जो भी चैनल पे न्यू है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल प्रेस कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप सभी से, तब तक के लिए धन्यवाद।